हेलो गाइज, अगर आपने इस वीडियो पर क्लिक किया है तो इसका मतलब ये है कि आपको जानना है परजीवी और मृतजीवी में अंतर। तो परजीवी और मृतजीवी में अंतर समझने से पहले आपको पता होना चाहिए परजीवी और मृतजीवी। अगर आप परजीवी और मृतजीवी अगर जानते हैं तो आप अंतर खुद लिख सकते हैं। तो आइए समझते हैं परजीवी और मृतजीवी। तो आप सबको आसानी से दिख रहा होगा परजीवी, ठीक है, जिसे इंग्लिश में हम कहते हैं पैरासाइट, ठीक है। मैंने लिख रखा है यहां पर, आप गौर कीजिए। परिभाषा है कि दूसरे जीवों को आहार बनाकर जीवित रहने वाला पौधा एवं प्राणी परजीवी कहलाते हैं। आसानी से आप गौर कीजिए तो आपको दिख रहा है कि दूसरे जीवों को आहार बनाकर, आहार कहने का मतलब भोजन बनाकर यानी पोषण बनाकर जीवित रहने वाला पौधा एवं प्राणी परजीवी कहलाते हैं। यानी आसानी से आप याद रखिए कि जो दूसरों को मारकर खाएगा और धरती पर जीवित रहेगा तो उसको हम कहेंगे परजीवी। तो पौधा में आप परजीवी का उदाहरण अमरबेल ले सकते हैं। अमरबेल जो है ना, ये दूसरे पौधे पर रहता है और ये दूसरे पौधे पर रहता है तो ये क्या करता है कि धीरे धीरे उस पौधा को मार डालता है, यानी नष्ट कर देता है और धीरे धीरे उसको सुखा डालता है। इसका मतलब ये है कि उसको ख़त्म कर दिया तो ये उसको खा गया, यानी धीरे धीरे उसका बनाया गया भोजन को ये क्या कर दिया, अमरबेल खा गया। इसलिए अमरबेल हमारा परजीवी का उदाहरण है, ठीक है। और प्राणी में आप इजीली ले सकते हैं मनुष्य। मनुष्य को हम परजीवी क्यों कह रहे हैं? क्योंकि मनुष्य भी, कुछ मनुष्य ही कभी-कभी मुर्गा, मछली, बकरा इत्यादि जीवों को मारकर खा जाते हैं। तो जो जीवित जीवों को मारकर खा जाते हैं भाई साहब, उसको हम परजीवी में रखेंगे ही रखेंगे। तो मनुष्य हो गया, शेर हो गया और बाघ हो गया, और भी आप उदाहरण ले सकते हैं। तो मनुष्य, शेर, बाघ ये परजीवी का उदाहरण भी है, समझें। और पौधा में आप अमरवेल ले सकते हैं और प्राणी में आप ले सकते हैं मनुष्य, शेर और बाघ। मैं बार-बार बोल ही रहा हूं। तो परजीवी में आपको एक ही चीज ख्याल रखना है कि जो दूसरे जीवों को खाएगा मारकर, उसको हम कहेंगे परजीवी, ठीक है। तो आसानी से आपको आया कि नहीं आया। चलिए परजीवी अगर आपको आ गया होगा तो चलिए मृतजीवी को समझते हैं।
गाइस यहाँ पर आप सबको दिख रहा होगा मृतजीवी। मृतजीवी को हम कहते हैं मृतोपजीवी भी, ठीक है, जिसे इंग्लिश में कहते हैं सैप्रोफाइट। यहाँ पर मैंने परिभाषा लिख रखा है, ध्यान दीजिए कि जो पादप सड़े गले चीजों को खाकर जीवित रहता हो उसको हम कहेंगे मृतजीवी। आप परिभाषा देखकर समझ गए होंगे, कह रहा है कि जो सड़े गले चीज को खाकर जीवित रहेगा, जो पादप, यानी आप मशरूम के नाम सुने हैं, मशरूम को गोबर छत्ता भी कहते हैं, कवक या फंजाई, ये सभी के सभी जो होते हैं ना, सड़े गले चीजों को खाकर जीवित रहते हैं, इसलिए मृतजीवी के ये सब उदाहरण हैं। तो मृतजीवी में आपसे अगर पूछ दिया जाता है तो आप क्या कहिएगा? मृतजीवी में आप आसानी से कह दीजिएगा कि सड़ल गलल चीज़ों को खाएगा, ठीक है। तो जो सड़े गले चीज़ों से अपना भोजन बेचारा खाएगा, प्राप्त करेगा, उसको ही हम कहेंगे मृतजीवी। एग्जाम्पल में मैंने लिख रखा है मशरूम, जिसे गोबर छत्ता भी कहते हैं, कवक या फंजाई, ठीक है। तो आपको परजीवी आ गया होगा और मृतजीवी आ गया होगा। तो अब बारी है आपको अंतर लिखने की। अब आप क्या कीजिएगा कि अगर आपको परजीवी और मृतजीवी में अंतर लिखना होगा तो इस तरह से आप लकीर खींचिएगा, इधर जो मैं परिभाषा बताया हूँ परजीवी का लिख दीजिएगा और इधर मृतजीवी का परिभाषा लिख दीजिएगा, आपको नंबर मिल जाएगा, ठीक है। तो इस तरह से आप समझ सकते हैं। अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो यार इस वीडियो के लिए लाइक कर देना और सपोर्ट की ज़रूरत है हमें, सब्सक्राइब करना भूलना मत। Bye bye, take care.